अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशन आप तक आती रहे Hello Everyone, स्वागत आपका हमारी इस चैनल जिसका नाम है Government Exams Funda CDS 2 2019 के लिए Crunt Affairs की सीरिस चल रही है आज इसका रहेगा Part 12 अगर आपने इससे पहले के Parts नहीं देखे तो एक बार प्लेलिस्ट में जाकर सारे Parts देख लीजिए तो चलिए बिना देर की हम शुरू करते हैं इसके इलावा CDS का WhatsApp Preparation Group चल रहा है अगर आपने जॉइन करना हूँ तो इस नमबर पर WhatsApp करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं तो चलिए पहले कोशन की तरफ चलते हैं अभी अभी Foreign Direct Investment के Related एक जो है Report रिलीज हुई थी किसने डाटा रिलीज किया? तो ये डाटा रिलीज किया Ministry of Commerce and Industry ने अब इसमें क्या था कि जो हमारी महाराष्टर है महाराष्टर वहाँ पर N.A.R.I.S. के द्वारा सबसे जादा FDI की Investment हुई है लास्ट चार Financial Years में तो बहुत जादा Important है सबसे जादा महाराष्टर में महाराष्टर दूसरे पर है कैरिला और तीसरे पर है गुजराथ तो ये ओर्डर आपने याद रखना है महाराष्टर कैरिल और गुजराथ और ये तीनों स्टेट्स का अगर देखा जाए तो लगभग जो N.A.R.I.S. के त्वारा FDI की Investment हुई है पूरे इंडिया में उसका 60% यही तीनों जो स्टेट्स है उसको कॉंट्रिव्यूट करती है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये डाटा किसने रिलीज किया है Ministry of Commerce and Industry ने तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है तो चलिए चलते हैं आगे इसके इलावा Generalized System of Preference काफी न्यूज में रहा USA ने GSP जो है उस वो स्टेटेस इंडिया और टर्की से छीन लिया है टर्की से 2-3 महीने पहले ही छीन लिया था इंडिया का रिव्यू कर रहे थे GSP तो इंडिया से भी स्टेटेस Generalized System of Preference वापिस ले लिया गया है अब ये Generalized System of Preference होता क्या है एक्चुली जो हमारी Developing Countries है Developing Countries उनको जो Export करना होता है उनके Export पर कोई Tariff नहीं लगता या फिर बहुत कम Tariff लगता है तो इसको कहते है Generalized System of Preference जैसे कि USA के साथ हमारा Generalized System of Preference के थ्रूँ काफी Export होता था तो USA है तो उन्होंने क्या किया हुआ था इंडिया के काफी जो चीजे है उन पर कोई भी Tariff नहीं लगता था जब इंडिया Export करती थी USA को तो लेकिन अब उन्होंने वापिस ले लिया है क्यों इसका Main Reason यही उन्होंने कहा है कि इंडिया और USA के बीच यह जो Export और Import की डील होती है उसमें हमेशा इंडिया को ज़्यादा फाइदा होता है और Trade जो है वो इंडिया की तरफ ज़्यादा जुका हुआ है तो इस वज़ा से डॉनल्ड ट्रम्प ने जीएसपी से हटा दिया है इंडिया को तो अब important चीज़े आपने क्याद रखनी है पहली चीज़ कि यह जो developing countries है उनके लिए है दूसरी चीज़ USA ने टर्की और इंडिया से जीएसपी सिस्टम जो है हटा दिया है तीसरी चीज़ लगभग इंडिया में यह extend कब हुआ था इंडिया इसके अंडर जनरलाइज सिस्टम और प्रेफरेंस के अंडर किस एर में आया था तो वो आया था 1976 में तो ये आपने याद रखना है लगभग 2,000 प्रोड़क्ट जो है 2,000 प्रोड़क्ट जो है इंडिया एक्स्पोर्ट करता था इसके अंडर, GSP सिस्टम के अंडर तो ये चीजें आपने याद में रखनी है इसके इलावा लगभग 5 बिलियन डॉलर 5 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया था पिछले साल इंडिया ने Generalized System of Preference के अंडर जो हमारे प्रोडक्ट साते हैं तो ये सारी चीजें आपने याद रखनी है तो चलिए चलते हैं आगे अगली important news क्या है Mars quake तो पहली बात जो है Earth quake आपने सुना ही है जब भुचाल आता है हमारी प्रिथवी पे तो Mars quake यानि कि वहाँ पे भी trembling जो है फील की गई है Mars के उपर Mars के उपर और ये सबसे पहला instance है कि वहाँ पे इन ट्रेंबलिंग्स को फील किया गया है NASA के दवारा किस उन्होंने एक अपना insight mission launch किया था जो Mars की study करने के लिए था तो यही जो हमारा insight mission में उनका प्रॉब गया था उसी ने इन ट्रेंबल्स को फील किया है तो यह पहला instance बना है आपको पूछा जा सकता है यह insight mission किस ने launch किया था तो यह किया था NASA ने और अभी अभी recently किस प्लेंट पे ट्रेंबलिंग्स फील की गई है ड्यू टू इंटीरियर जो उसका structure है उस प्लेंट का तो वो है Mars quake Mars बर तो चलिए चलते हैं आगे आगे देखते हैं साइकलोन फानी आया था आपको पता है बहुत जादा important है काफी destructive था यह जो हमारी IMD है Indian Meteorological Department सबसे पहले तो इसके headquarter कहां है इसके headquarter है न्यू दिली में न्यू दिली में तो इन्होंने IMD ने cyclone फानी को जो है extremely जो हमारा devastating चीज होती है जो devastating cyclones होते हैं उसमें cyclone फानी को रखा था IMD ने तो इसके इलावा चीज़े आपने क्या याद रखनी है पिछले लगबग 120 सालों में अगर हम April मन्त की बात ले April मन्त की बात ले तो सिरफ 14 cyclones tropical cyclones Bay of Bengal के उपर develop हुए है पिछले 120 सालों में April के मन्त में और उन 14 cyclones में से ये पहला cyclone था जो April के महीने में Indian mainland से टकराया था तो ये चीज़ आपने याद रखनी है इस वज़ा से cyclone फानी बहुत ज़्यादा important हो जाता है इससे पहले जो तो दूसरी चीज़ क्या है cyclone फानी डिवेलप कहां हुआ tropical cyclone था कहां Bay of Bengal तो ये भी आपने चीज़ को याद रखना है इससे पहले एक cyclone आया था नर्गिस 2008 में एपरिल के महीने में ही तो ये जो cyclone था इसने किसको धवस्त किया था Myanmar को तो ये Myanmar से हिट किया था तो काफी नुकसान हुआ था इस cyclone के बारे में भी आपको पूछा जा सकता है क्योंकि ये भी इसी की वज़ा से नियूज में रहा दूसरी चीज़ cyclone फानी का नाम cyclone फानी किस ने दिया तो ये दिया है बांगला देश ने दूसरी चीज़ जो North Indian Ocean में हमारे cyclone आते है उस क्या नामकरन कौन कर सकता है उस कमेटी के मेंबर कौन कौन है उस पैनल के तो वो है इंडिया, पाकिस्तान, बांगला देश, मालदीव, मियनमार, उमान, श्रिलंका और थाइलाइन तो एक बार इनको आपने देशों को गोध्रू कर लेना है और cyclone फानी का नाम फानी किस ने रखा तो वो रखा बांगला देश ने तो चलिए चलते हैं आगे अब आगे देख लेते हैं Basel Convention और साथ में उसके इलावा अगर हम बात करें Rotterdam Convention और Stockholm Convention तो यह हुई है Geneva, Switzerland में Geneva, Switzerland में तो बैक टू बैक यह तीनों ही Conventions बैक टू बैक हुई है Geneva, Switzerland में तो यह तीनों Conventions थी क्या किसके रिलेटिड है यह बहुत जादा इंपॉर्टेंट है एक तो environment का भी कोशन है उपर से static कोशन भी है तो Basel Convention, Rotterdam Convention और Stochrome Convention क्या थी यह आपको पता होने चाहिए तो सबसे पहले अगर हम बात करें Basel Convention की तो यह क्या है किस चीज का देखते हैं इसमें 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 बात किस चीज की की जाती है इसमें बात की जाती है जो हमारा Hazardous Waste है उसका Disposal कैसे करना है जितना भी हमारा Hazardous Waste है इसमें सिरफ Nuclear Fuel नहीं आता सिरफ Nuclear Fuel नहीं आता इवन उन्होंने प्लास्टिक जो है उसको भी Hazardous Waste में कैटेगराइज किया है तो Basel Convention किस से रिलेटिड थी Environment का कोशन है याद क्या रखना है Hazardous Waste और उसके Disposal से रिलेटिड तो Hazardous Waste की उन्होंने Definition क्या दी है वो Explosive हो सकता है जलनशील हो सकता है Poisonous हो सकता है Infectious हो सकता है Croisive हो सकता है Toxic हो सकता है तो इस तरह का कोई भी Waste जो है उसको उन्होंने Hazardous Waste कहा है Basel Convention Sign कब हुई थी तो आगे देखते हैं इसके बाद बाद आएगी Rotterdam Convention सबसे पहले Rotterdam कहा है ये है नीदरलेंड में नीदरलेंड में है Rotterdam और Rotterdam Convention Sign कब की गई ये की गई 1998 में अब इसमें बात किस की की जाती है इसमें बात की जाती है Prior Informed Consent ये वर्ड आपने याद रखना है ये PIC क्या है ये सिरफ एक प्रोसीजर है Rotterdam Convention किस से रिलेशन रखती है किस से रिलेटिड है तो ये है Hazardous Chemicals से रिलेटिड Actually ये difference आपने याद रखना है जो Rotterdam Convention है इसमें Chemicals पर बैन नहीं लगाया जाता Import-Export पर Chemicals पर कोई बैन नहीं लगाया जाता लेकिन उन Chemicals के Import और Export के लिए एक जो है System follow करना पड़ता है एक Procedure follow करना पड़ता है उस Procedure का नाम है Prior Informed Consent यानि कि पहले इस Panel से आपको Permission लेनी होगी जिसने भी Export करना है फिर किस देश को Import कर रहे हैं वो बताना होगा तो Actually इस Procedure को Follow करते करते ये जो Chemicals है इनके Import और Export पर खर्चा भी बढ़ जाता है और देरी भी हो जाती है इसमें Chemicals को बैन नहीं किया जाता ये आपने ध्यान में रखना है अब आगे Stock Home Convention ये Sign हुई थी 2001 में 2001 में नीचे आपने मेरे को Comment Box में ये बताना है कि Stock Home कहां पर है तो ये बताना है इसके इलावा जैसे मैंने Rotterdum Convention में आपको बताया कि उसमें Chemicals पर बैन नहीं लगता लेकिन Stock Home Convention में क्या है कि Chemicals जो भी Harmful Chemicals है उनको बैन भी लगाया जा सकता है उसके रिलेटिड है या फिर उन Chemicals का Limited Use हो तो इस पर भी Stock Home Convention जो है बेस्ट है Rotterdum Convention में सिरफ एक Procedure Follow करना होता है Stock Home Convention में है कि जो Harmful Chemicals है उनका बैन भी लगाया जा सकता है उनके यूज को कम भी किया जा सकता है उसके रिलेटिड है और याद रखना है इंडिया Stock Home Convention का भी Rotterdum Convention का भी और Basel Convention का भी Signatory है तो चलिए चलते हैं आगे Apache Guardian Attack Helicopters अब इसकी डील जो है इंडिया ने US के साथ साइन की थी 2015 में तो उसमें से 22 हेलिकॉप्टर जो है USA ने अभी इंडिया को दिये हैं तो आपने याद रखना है कि Apache Guardian Attack Helicopters हमने किस से लिये थे हमने लिये थे US से US और Boeing के साथ हमने क्या किया था दील साइन की थी 2015 में तो उसकी जो है डिलिवरी हो चुकी है 22 हेलिकॉप्टर इंडिया को मिल चुके हैं तो ये आपने याद रखना है इसके इलावा अभी अभी Geological Survey of India ने सर्वे किया था तो उसके according उन्होंने बताया है कि 35% इंडिया का टोटल ग्रेफाइट रिजर्व जो है वो कहां पे है मिलता है अरुनाचल परदेश में तो ये आपको ड्रेक्टली कोशन पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा ग्रेफाइट रिजर्व इंडिया में किस स्टेट में है तो वो है अरुनाचल परदेश में लगभग 35% और इस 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 इंडि कंट्री तो ये आपने याद रखना है इसके इलावा ग्रेफाइट के बारे में आपको ये पूछ सकते है ये बहुत जादा important property बन जाती है क्योंकि it is the only non-metal element that is a good conductor of electricity हमारे जितने non-metal होते है वो bad conductor of electricity होते है लेकिन ग्रेफाइट जो है एक लोता ऐसा non-metal है जो good conductor है electricity का दूसरी चीज इसको क्या कहते है it is also known as dry lubricant for its greasy feel इसको जो graphite है ये greasy feel देता है जिसकी वज़ा से इसको dry lubricant भी कहा जाता है तो आपको अगर ये पूछा जाए कि dry lubricant किसे कहते हैं तो वो कहते है graphite को graphite reserve सबसे जादा जो पाए जाते है तो ये थी आज के हमारे important current affairs अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज जादा से जादा like कीजिए और share कीजिए thank you so much जल्दी मिलेंगे अपनी अगली वीडियो के साथ